नमस्कार मुद्दा में आपका स्वागत है मैं हूँ रश्मी भूय शेर्मा ग्रेटर तिप्रा लेंड के समवेधानिक समाधान की मांग करते आए शाही वन्षज प्रद्यो देव बर्मा का एक आडियो संदेश जारी हुआ है ये आडियो संदेश उन्होंने सीपीम की ओर से लगाए गए उन आरोपों के जवाब में जारी किया है जिसमें पार्टी के राजसमीति के सचीव जितेंदर चौधरी ने कहा था कि तिप्रा मोथा टीटी एए डीसी को चलाने में विफल रही है फंड के दुरूपयो का भी बड़ा आरोप लगाया गया है इतना ही नहीं भाजपा के साथ गुप्त साथगाट का भी वे आरोप लगा रहे है आए पहले सुनाते हैं जितेंदर चौधरी का वब ब्यान फिर प्रद्यो देव बर्मा का आओडियो संदेश आपको सुनाते हैं आज मैंने जितेंदर चौधरी का स्टेटमेंट देखा है उसने कहा है कि फरकार बलशेन नेशामक्त तुपुरा जोदियो आवार सरकारे तत्थेई एस्चे ए तुपुरा जो ए नेशाकार बारे बारत बर्शेन मुद्धे एक नाम बारे आइन सिंखला तारकुन नियोंत्रण नी पुलीश कुनमजा गाते एक्टिप ना एई कारणे जे बाजारे मुरी मुर किर्मत एई ड्राग बिक्री होच्छे ड्राग बेभार बार्च्छे और अर्थनेटिक समाजिक एई जे अस् देव बर्मा ने ओडियो संदेश जारी किया है और कहा है कि कमिनस्टों की 35 साल राज में सरकार रही लेकिन उन्हें ने जनजातियों के लिए कुछ नहीं किया और जब वे तिप्रासा लोगों के लिए आवाज उठा रहे हैं तो उनका विरोध किया जा रहा है साथी उन्ह मैंने जितिंद्र चौधरी का स्टेट्मेंट दिखा है उसने कहा है कि ग्रेटर तिप्रा लाइन तिप्रासा को कभी नहीं मिरेगा मैं कम्यूनिस्ट को एक बात बोलना चाहता हूं आपने हमें क्या दिया दस साल निपेंच चक्रवर्ती का राज उसके बाद 25 साल मानिक बाबू का राज 35 साल में आपने दिप्रासा को 39 में सबसे गरीब जनजाती को बना कर रखा सबसे पीछे सबसे गरीब जिसके पास नौकरी नहीं था जिसके पास एजुकेशन नहीं था आपने हमें इतना पीछे रखा आप कॉमिनिस्ट ने A.D.C को अपोस किया लेकिन आप रोक नहीं सके आपने बिजे रंखल को अपोस किया लेकिन तीन सीट बिजे रंखल लेकर आए आज आप मेरा ग्रेटर तिप्रा रैन को अपोस कर रहे हो खुद तो कुछ नहीं कर सके लेकिन आज तीप्रासा का आशा को आप तोड़ना चाहते है लेकिन मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ मेरे जिन्दगी में मुझे तीप्रालान मिले या ना मिले एक ना एक दिन तो तीप्रालान तीप्रासा को मिलेगा और मैं उस दिन का इंतजार करूँगा और आप अगर हिम्मत दिखाना चाहते हैं कम्मिनिस लोग तो बक्सनगर और धनपुर में मदद मांगने क्यों आए बीजीपी को तो हरा नहीं सकते बंगाल में ममता बैंजी को हरा नहीं सकते केरिला में कॉंग्रेस से हार रहे हो रोज लेकिन तुरुपुरा में तीपरा मौथा को नीचे दिखाने के लिए आप कोशिश कर रहे हो असल में आपके जमीन से आपका पावर आपके पेर के नीचे से बिसल रहा है तो मैं आप सब को एक बाद बोलना चाहता हूँ तीपरासा अपना कॉंसिट्यूशनल अधिकार मांगेगा आप हमारे साथ नहीं है कुछ फरक नहीं पड़ता आप हमारे साथ पहले भी नहीं थे जिर्फ वोट के लिए आपने हमें इस्तमाल किया अब तीपरासा बेकूफ नहीं है अब तीपरासा यह बयान था प्रद्युद्देव बर्माकार जो उन्होंने सीप्यम के आलोशना करते हुए दिया जितेंद चौदरी यही ने रुके उन्होंने राज्जी की भाजपा सरकार पर भी कानून बेवस्था में विफलता का आरोप लगाया उन्होंने भाजपा नेताओं की साथकात असमाजिक तत्वों, माफियाओं और ड्रक्स तसकरों के साथ होने की बात कही और कहा कि इसमें पुलिस के आला अधिकारी भी शामिल है जिस वज़े से समाज में अपराद बड़े है जे सरकार बलशेन नेशामोक्त त्रिपुरा जोदियो आबार सरकारे तत्थेई एस्चे ए त्रिपुरा जो ए नेशाकार बारे बारत बर्शन मुद्धे एक नाम बारे आइन सिन्खला तारकुन नियोंत्रण नी पुलिस कुनमजा गाते एक्टिप ना एई कारने जे बाजारे मुरी-मुर किर्मत एई ड्राग बिक्री होच्छे ड्राग बेभार बार छे और अर्थनितिक समाजिक एई जे अस्तिरोता शे कारने हतासा थेके जो बोग्राशे लिप्त होच्छे आमी बोल्बो एटा कोनो एक्सिरेन ना एटा भारतियो जनताव पार्टी सरकारेर बा भारतियो जनताव पार्टी दलेर एक्टा प्रजेक्ट दस्ता एई नारी दिज्यातनेर धर्षन गनधर्षन बाहत्तार घटना होले पड़े अभिजुक्त के नौई जो नी होला साशक दल और जी मत्र साशक दले नाम उच्चरित होए पुलीश आर एक्ट इंचिया गुईना सिर्फ सिप्यमी नहीं तिप्रा मोथा भी कुछ यही राय रखती है जितेंद्र चौधरी ने भाजपानेत सरकार पर राजमें गरीबी उन मुलन के लिए भी कोई खास कदम नहीं उठाए जाने का आरूप लगाया है तुलाशिकर ब्लोके एडिसी आलाका तार मोद्ते विशीर विशेश करे धलाई जालाते धलाई जालार क्वयक्टि ब्लोक आलाका छावमुनू मनू इदिके राइमाभेली अनि दम्मुन अगर एडिसी आमबार्षार गंगान अगर बिनापशर चाओल इटवो ए गरीब जूमियादर गरे उनिकेर गरे डजाक्षे नाले। जे शमस्तो पुरिवार है अनाहारे मित्त्य होये छे बाओर धारेर होये छे तादर खवर नीक। को दिया है क्या वे अक्सेप्ट करने की हिम्मत रखते हैं क्या राज्यकी भाच्पा सरकार में कानून व्यवस्ता वाकई में चर्वन आ चुकी है। कुछ नहीं किया यह कह रहे हैं प्रद्यूत देव बर्मा सबसे पिछड़ा और गरीब बना के रखा है। कि बड़ा आरोप लगाया है क्या कहेंगे। कि आरोप लगाया है क्या क्या है। कि जो कोछ कड़ा है तो प्राइबेल की लिए त्रिपुरा का तो CPIM लेफ्फंटी कड़ा है। कि अगारी तो उकका कोई राइट नेही था। उनका जो लेंगुज भासा है उसका कोई शिक्रिती नेही था। तो जो महाराजा का शॉस्टेम पे भी कपड़ात भासा को कुण उन शिक्रिती नेही था। लेके नमलुक जगन गवब्रेन्मे आया है, 1978 में, we have introduced the corporate language as the second language of the state. And we introduce in the primary level, corporate reading. And then, after University level, the course is there, one can read, write and a PhD also, they can run by corporate. कर दो कर दो नहीं वीं बड़ जड़ा सुने छोड़ास कुछना कुछना है।। फ्यर्य देख प्रिफीश मिनिस्ट युश स्वीश कर दो दोक दोत। इसम लिभी जावता सब्सक्राइब।। कर दो दो प्रिफूर्पूरास। इस कि अद्जूत। भॉड़ास। अज्ज क Now, most of the doctors in our hospitals are from the tribals, professors are tribals, engineers are tribals, a lot of them. They are going outside also for job. The development of the tribals, it is only done in the left front regime. What he says, I say, he may not know. When our government is there, he meet us. We have a good relation with them, him also. He tell them, you are doing a very good job. Now, he is in the party. Now, he says the CPM is doing nothing. It is completely false statements. I strongly oppose his statement. The statement given by by Mr. Prabhupada Kaur in regards to Pagparov's introductions to the Central University was never done by the CPM government. It was in a single day when the movement for Pagparov went to His Excellency, and the Honorable Governor, F. P. P. Acharya. He himself, he took the interest immediately saying that, of Pagparov is such a wonderful language, why this is not being introduced in a college level and also in the university. So, immediately he has someone, the vice chancellor of the Tilprath Center University, and also the director of the Agartala here, and IT, and also to the registrar from the ICFA University. There then, in a single day, he has asked them to introduce the Pagparov as part of the department in the Central University. This is how the Pagparov was introduced. So, if the CPM is trying to take the credit out of that, I think, I am so sorry to tell, this is strongly, I oppose and strongly call system. Secondly, if there are talks about the development, I can tell you what the Bhuvagra Prathut Kisho Manikyo has said. This is very much true because, for the last 35 years, they keep on saying that, we are the government of the government. We are the government of the government. We want to develop the government of the government. We have all the people who have come to this. But, it was just the opposite. We have the government of the government. जा यही कार रहे हैं, एसे निया हम लोग 10% गरीब बनना होगा, इतरा सबस्टों तो गरीब बनना से हम लोगों का सरकार रहेगा, एसे करके पटीश साल, यह फेर आपनी साल इसे कर आप ते करे वहां था करा हैं। आफ बनों प्रहुट के लिगरा है.. आफ बनों उपन्धनailed की सक लेक्ट। ऍाफ बस्क्टिंत even इस्टिंडी अजर्बडर्वि isso को सetsंबाएं YES अंगANT रि quickest्टिंट इस प्रैका लिग टीड़ोटर態 क WAS बस्क्टिंट मुड़ी को कि खिस्तले जब जाएं They keep on saying that they have given a job. To whom they have given a job? To those people who have studied class 8, to those people who have failed class 10, they have all given the job. That is very small job. Why? Because they don't want the tiprasa to go out. They don't want the tiprasa to continue their higher study. Therefore, our people have fought and struggled and studied and now today engineers are there, doctors are there, PhD holders are there. In every field, our peoples are there. But today, they are not giving a job. Why? There are so many backlogs of ST6. These are not being given. Why? That question is why. I just want to ask them why. Let them clarify and let them give us details. That is what. So, the statement which has been made is totally false and only in terms of the elections. Okay, so, we will have to do the counter. We will have to do the counter with Pabitra Karjee, but Congress and the Pabitra Karjee have also linked to us. We will talk about the counter. We will talk about the break. Let's go. आरो प्रत्यारूपों के बीज त्रीपुरा का राजनीतिक परिद्रिश्य क्या है वो आज हम जानने की कोशिश कर रहे हैं हमारे साथ कॉंग्रेस के प्रवक्ता पार्थ आचार जी भी जुड़े हुए है पार्थ जी एक समय कॉंग्रेस की भी सरकार रही है काफी समय पहले हाला कि 35 साल कम्यूस्ट ने साशन किया और जिस तरह से प्रद्यो देवबर्मा कहा रहे हैं कि कम्यूस्ट के साशनकाल में जन्जातियों का विकास नहीं हुआ साफतार पर उन्होंने कहा है कॉंग्रेस की भी सरकार रही है ऐसे तो यह बात आप पर भी लागू होती है को में आपी लोग नहीं पर्द। ए एफ लुट लगे हैं फिए जह हैं एचा कहाँ लगे में लगे बात आप परेव्ट अपर लेगे ओलंत। सुट लगे में लगे लगे लिए पर भी लगे उन्हें लग मेंग्रेस बाप लगे प्रस्ट लगें हैं बमाहब इनके जाहाख आविप ने áства 1978 communist government came and then we begin to see the problem of extremism I am not blaming the communists also here I'm telling you the history now the tribals are anyhow they are decreed now our Depramatavra and has just told that आप जो तिप्रा मोथा मांग कर रही है उसके समर्थन में है क्योंकि जन्जाती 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 है जन्जाती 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 जन्जा फिर्णी में, बिक colे में होार प्रकिनी भीन। थीकीवर देने लीडिकीटेर सब्ताइब वर्नकूर्टीब। वीरे दॉधष लाव में। अदिवशिस लेपल्सितित्यभणी न उनने से हिंदुतावद ABOUTि so we are not here to make any division we have for us only two class two race two religion in india that is poor and the rich unfortunately bjp is on the side of the rich the 15 percent upper caste people they represent and they are if not bjp the hindu tabadis are calling for hindu rashtra also and this kind of division we don't support we support the progress and development of all the people and we don't support that the 10 percent people will enjoy all the wealth all the necessary things all the progressive things in the country and the 90 percent remains deprived so we are doing that we are doing that struggle not this struggle of only tipra motha of only ठीक है ठीक है ठीक है पार्था अचार्जज़जी ठीक है नवेंदु भटाचार जी प्रवक्ता है भाजपा के उनका में रुक कर लेती हूँ तिप्रा मोठा ने ग्रेटर लेंड के समवेध्हानिक समाधान की लगातार मांग कर रही है मैं आपसे ये समझना चाहती हूँ क्या के Song इसे जायज मांग समझ रही है क्या कुछ रुख है केंदर का स्पष्ट रूप से जानना चाहते हूं ये भारतिये जनतरबाटी का जो अवस्थान है वो बहुत पहले से पस्ट किया गया है बिशाई ही है कि जो बिशाई है और इस बीच में भरतिये जनतरबाटी की नाम भी आ गया तो भरतिये जनतरबाटी पहले से देख रहे हैं त्रिपुरा के लोग देख रहे हैं चुनाव शेत्र में उन्होंने क्या बुला था कि महरजा प्रदूत ने उनको समर्थ हंदिया हुआ है यह सब बुला है वाई इलेक्शन में उन लोगोंने क्या किया वो तो सबको पता है अभी कीश मूं में ओ यह बात कर रहे हैं तो ठीक है चलिए ओ आपस की बात है तो त जनजाती एरिया में उनका पूई वज़ते नहीं है पवित्रबाभू और बाकी सब लोग जब जाते हैं उहां पर लोग बीछे मुर के चले जाते हैं उन लोगों के देखके अब सोचिए यह लोग इतने साल तक पार्टी में थे आभी ADC में एक भी आशनो जीत नहीं कि आज साल में एसा क्या हो गया कि ओलो बिपक्ष में भी बेटने लायक नहीं रहें रहें कॉंग्रेस को साथ लेके कांग्रेस को अपना अध्वेंश पार्टी बनाया और उनके मने अब साथ में लेके अभी यह स्थितिय उनका तो चीपियम ने क्या किया यह लोग तो चाहते हैं जुरिये मतागर ना जुरे तो हम क्या कर सकते हैं उसमें और जितन चोदरी ने दूसरी बाप भी बुला मैं एक साथ बोल देता हूं कि लॉइन ओडर के विशय में आप यह उनको पूछी ए सिपीम के लोगों को अपना जो भवन बनाये ना यहां परतिपुरा में जिबेंदे जी सिपीम के वरिश नेता हमारे साल मौचुद हैं जुड़े हूए हैं वो देंगे आपको काटर वो देंगे आपको जबाव में आपको पका घर मिलेगा भी लेकिन उनके जमने में जिस गाव में कोई पका घर नहीं था लेकिन वहां पर एक पाल्टी का ओफि परियों के साथ उनका संपर्ग था उससे भवन बनाया गया है और आज जाके यह लोग जब पुलिश एक्सेज शुरू है पुलिश दरपकर कर रहे हैं बहुत माफिया यहां से चले गए हैं ड्रग माफिया तो अभी जाके यह लोगों को लगा है कि आरे अभी तो अपना पुष्टी नहीं मिलेगा यहां से तमचा कि यह सब बैन बाजी करते हैं ठीक है ठीक है नबेंदु जी ठीक है मैं CPM के जो वरिश नेता है पवित्रकर उन से उनका रेक्शन लेती हूं नबेंदु जी ने जो सारी बाते कहीं भरष्ट अचार के आरूप भी लगाए है उन लगो पुष्टीपटर में है अवरा यह पुष्टीपयर है यह जो आप पुष्टीगा देक रहहा है यह तु तो जी ठाथ है यह यह ज़ीं आदेर कहीं है यह लोग जिए है और धर चार्ट, чет that was releases 카कारा क्यापके बासितेैं से कीषते हो दिया है, दिरमें हो थे संगे हैं। क्योरी ज्टस नहीं, प्रिकर्यवा संन्टीरोट में प्रिकेवाी यaz से ज्रु stiff जिएषी दिए ऐसाजे कली है, यह जो कारी करता है उनका नाम पुराद इस इस दिश्ट नोट आर पर इस एकॉमन इन आल दे निश्पेपर और अंड अद जो इंड जो इंड गार जाए कुछ कहना चाहेंगे कुछ कांटर करना चाहेंगे भारतिये जनता पार्डिक है कोई की क्या रहे करता कर नाम ले जो ड्रांग मफिया है सीपीएम कहाजर लोग अभी अभी जुडिशियल का स्टुडि में है अर्थिपुरा से भाग के भी गए जिए जनता पार्डिके सरकार आने के बाद एक्षेन सुरुआ है और उसका स्पष्ट रूप देख रहे हैं अभी लोग देख रहे हैं इसके पहले पकर भी नहीं जाते क्योंकि पुलिस पकर गा क्यों पुलिस तो कॉंट्रल में थे उनके ना तो क्या उनसे अपना पैसा लेते थे उनके दोवरा ही ते यह सब भबन बनाया गया है जी आप लोग आके देखे जाईएगा सिप्येम का कितना बराबरा बंगला यह उन पर तो कहां से बनाया जुमिया के पैसे से त्रिपुरा में ठीक है नवेंदू जी जी नवेंदू जी ठीक है एक ब्रेक पहले ले लेते हैं उसके बाद चर्चा को जारी रखते हैं यह आरोप लगा रही है कि जो TTAADC है वहां पर फंड का दुरूपयोग हो रहा है क्या TTAADC में एक तरफ बात करें दुरूपयोग की लेकिन आप लोग कह रहे हैं कि फंड जो है वो उच्छे जितना मिलना चाहिए ता जितना आवशक है उतना नहीं मिल रहा है आप से मैं यह जानना चाहती हूं मुख्यमंत्री से भी आपने बात की है क्या कुछ हुआ है क्या कुछ जवाब मिला है अब तक प्रवाब मिला उन्चे तुरूपय प्रवाब मिला अपने विजडी तुरूपय को लिए यह जवाब बात की लिए जवाब मुझा इसलारे इन आप विए अफ्यूश्य अवट प्रूटब प्रूपय। it is around 500, 80% is for the salary now 20 % out of 20 % is the development. What kind of development you are going to do? अगर गरिब रहेगा, तो हम लोग हमारा पाती रहेगा, तो उस mentality से ET-ADC को भी ऐसे करके सफ्रस करके राता है, अब जो BGP आया, BGP, आई टेंटी जो और में आया है, I should first and then for introducing the holiday, declaring the holiday of our Bumagra, the Maharaja, one day, first. Second, they have installed the statue of our Maharaja. There was a first stand when they came to power and they have given us. Till then, it was very good. but thereafter subsequently they also did the same thing with the ADC. Now, even, okay, during the Sipram time, they didn't give us the script that the Deepasa demanded, but now BGP, ITFT are in power but day to day not giving the script, Pakogoram. Now, our women has protest, our youth has protest, our students have protest, but yet the Chief Minister of the Department at present, Dr. Manit Shahar, has written to the CBHT board saying that the portion paper should be, the 10th book should be printed in general script. We are not against the general script. were only concerned that scientific script that can be written scientifically that can pronounce, that can spell out is the only Roman script. So, they should give us the option. Whoever wants to write in German script, let's write. Anthony, who ever wants to write in Roman script, let's write. I have written a read. I have to I to I read. I have to read. I पूरा बोरा दो रदिया है कि कौन डिपार्मेंट से कितना पैसा गिया है माने इस बार हैस्ट एलोकेशन है एडिसी में तो काम क्या कर रहे है वो लोग देखेंगे जवाब वही देएंगे लेकिन तृपुरा में एक दिन में इसा अहलत नहीं हुआ के इतना दिन सर्ते में थे लेकिन वो लोग किया नहीं इसके कारणी यह सब शुरू हुआ है और सच में बाद है छिए जाथा जलते लोग जहां पर जादा रहते हैं उस स्थानों में उस हिसाब से कारियर करना कथिन हो रहा था केंद्रिय सरकार चाहते थे फिर भी समझ साय हुआ लेकिन अभी जहां के बहुत जगे में मतलब जहां जहां पानी नहीं पोस्ता था वहां पर काम शुरू हो गया और यह हो रहा है और खेतिवारी जहां नहीं हो पाता था इरिगेशन नहीं था वहां पर हो रहा है सारे जागे डेवलप्मेंट वर्क चल रहा है और एडिसी क्या कर रहे है एडिसी के ओ लोग हिसाब देंगे अपना मैं यह होता हो प्रदार्य जो है लोगी तो प्र moyenजस मंटने टी Manuel सुन रहेतें सब्सक्रामा बडन को स्टैमेंट कवाक क्या तब जो त्रिपुरामा था के लोग उहां पर थे उनकार सकते थे यह विशह में तो नकार नहीं तो यह देख रहे हैं सीपीन के कारण यह राज्य का यह स्थितिव हुआ है यह बात सही है लेकिन अभी प्रगति की तरफ चल रहे है ठीक है पवित्रकर जी का मैं रूख कर लूँ पवित्रकर जी भाजपा के साथ कही न कई गुप्त साथ गाठ है जिस तरह से जितेंतर चौधरी ने अपने ब्यान में कहा है लेकिन अगर हम उपचुनाव को जो हाली में गये हैं उपचुनाव उनको देखे तो तीपरा मोथा और उन्हों नहीं कहा था जितेंतर चादरी नहीं कहा था कि तिपरा मोथा और जो यह cpm है वो साथ मिलकर काम कर रही है और कही न कहीं जीताने के लिए जो तीपराम होता है उन्होंने अपने कैंडिडेट्स नहीं उता रहे थे अधरा बाची गवाए है एक सब्सक्राइब कर लिए लेकिन लास्ट टाइम पे वो डिक्लेयर के रहे है हमारा जो सपोर्टर्स है तो सपोर्टर्स किसको बोट देगा वो खोड चायन कर लिए यह बीजीपी के साथ जे उनका मेलजूल है उनका जे एड्जस्मेंट हुआ है यह बास से पता लगाते है इलेक्ष्ण रेजाल पे जो आप देखेंगा उस उधर से हुआ है यह जो दो बाई एलेक्ष्ण लोग बीजीपी की ज्यादा बूट मिला है ट्राइवी लिएस में से अपर, सब्सक्राइवी ने किया है है जो पाति है रिदिव कर रहा है यह मतलब यह समझेंगा करें कि हर बार बार अलग ब्यान क्यों आते हैं इस पहले तो था वह सब बाचित किया था ता हम लोग सबचद करेंगा बीजीपी को हटाना है लेकिन बाद में वही तो आपको नहीं लगता कि इस मांग पर गौर किया जाना चाहिए आप लोगों की भी सरकार रही तो ऐसे में जनजातियों का विकास हुआ यह आप कह रहे हैं लेकिन क्या जो अभी जो यह मांग है वो क्या लगता है आपको कि क्या इस पर गंवीटा से विचार किया जाने की जरूरत है यह आपको क्यों comिल सोवा за गया जीर वाय कि आपकोर प्राश ? करुपी ए्पयास तुक कर दुपर्स है कि अधनीश अधनीश क्रेश्ध़ Spit में थे लिए हमें ठानीश इंपती एंगनीश से हत्ता विनलेस अधनेशा है all are unemployed and all the credit goes to almost six and a half years old bjp government and the second credit goes to bjp government is that tipura has become the heaven of drugs and drug peddlers so and here uh 10 to 15 percent people at present who are supporting bjp not more than that they are all related to these drug paddlings and all these mafia goodies this is what bjp is now and bjp is currently i am sure so many people have joined congress motha is there cpm is also his old party so in terms of support bjp is on the i have told it earlier also on the fourth position if one election is held now bjp will come to fourth place number one congress number two maybe motha number three cpm and bjp will go to fourth place this is the condition of bjp now i'm referring to your question uh our party our party chief mr rahul gandhi kargeji all have always categorically said that we support the demand of all the janjathis for their development and we have already told that we are supporting the direct transfer direct funding there is no problem and whatever demand is there uh within the jurisdiction of constitution and if it is legitimate then talks can be held and we are not jumla party that will tell something in front of you and will tell something else back of you like uh bjp told once as our um popular leader the one and only mass leader we think mr sudi priberman has categorically said in more than one more than one speeches that mr omit sha told him one day told him or in the meeting that uh to give the praline means to give priority to the christians how can we support a christian land so we don't see these things in that manner indian first of all indian that is enough and then comes the question of poor or rich and most important whether you belong to other backward classes janajati or whether you belong to those so-called um high class hindus this is what we are demanding so and this is the answer of uh spokesperson anthony the burma and my another thing which i want to tell to mr prabir babo is also uh this is not a complaint uh but what we have seen uh during the regime from 18 to 23 during the regime of bjp the opposition leader has not raised his voice so strongly and even belonging to bjp for thinking thinking for the common people of the state mr sudi priberman also voiced so much against his government but then the then uh opposition leader did not voice so much against bjp so at present congress is only voicing boldly in tripura and so many people are coming to join congress and we both in tripura and in lokshava also in india congress is going to come in the power and we will solve we'll solve all the problems that is related to humanity that is related to the problems of humanity that is related to humanity that is related to the problems of humanity तो ब्रेक में जाने से पहले पाट था अचार जी जी खह रहे थे कि विपक्ष जो मुख्य विपक्षी पार्टी है वो अपनी आवाज मजबूती से नहीं रख पाती है जबकि कांगर्स से एक मात्र पार्टी है जो बुलंदी से अपनी आवाज रखती आई है और रख सकती है, यह दावा उन्होंने किया है, पवित्रकर जी आप से जाना चाहूंगी, क्या कहेंगे इस बारे में? ॥िय है तो अओनो जाना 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 है, हमाना जान स्सक्राम जाना हाई जाना हैétatा स्निस, गिरेंट्ट्रण तौन, मौत explorer, पवित्व कहन देंग्ड़ सर्गйानदू ऌंटर्ण से ञ localized अजुश्ट, ब्रहारान काहिए हां। the Congress people particularly helped them to come to BGP in power in 1918. All the Congress family joined Trinamul, then Trinamul to BGP and then all the voters of the Congress, they have joined this BGP Congress and then the Congress, BGP come. It is the real fact. But there are no organization is there. Now, they are doing some job. It is good. We hope the Congress can back their followers from BGP. Yes, that's right, Pavitra Ji. That's right. Anthony Devbarma, the R.O.P. which is said, Partha Acharya Ji, what are you saying to him? He's saying that you can't raise your voice from BGP. I think the whole media sees and even in the Assembly, it is in the history of Trinamul, the only Trinamul who is boldly raising the issue and the only party that is consulting to the BGP is only Trinamul. There is no other party. People may proclaim, people may, you know, blow their trumpet. But actually, in reality, people witness it and even the media witness it, who actually raise the voice, who actually control the government, who actually fight against the, you know, policy which is against the indigenous people. And we are fighting for the right of TIPRASA and that too within the jurisdiction of Indian Constitution. We are not fighting against any, I mean, against the, the legal framework. I think this is our strength. And till today, as we all have seen, it is the only Trinamul who is boldly raising the issue and confronting with the BGP and IPFP party. There is no other party, as of now, until today in TIPRASA. And we are the only party that can actually, you know, challenge and accelerate the big national party to BGP and IPFP. No, definitely that is, as I have said, during the time of C10, we have been, suppressed and we have been discriminated. Even till today under the regime of BGP, it's also the same. And one of the things that I would like to bring to the, the media, in regards to this drafts, I think this is something becoming a very big issue because during the time of second regime, our TIPRASA has to fall out their baby at the rate of 500 rupees, which we have raised this issue. And today, under the regime of BGP, you will find many of our youths are dying out of this drafts. Actually, they are only talking in terms of cannabis. But how many youths or how many TIPRASA or how many people of TIPRASA have died after consumption of cannabis? But you are only catching the cannabis supplier. But what about the other brown sugar, other types of drugs that is coming to TIPRASA and that is reaching to the youth of TIPRASA? And every day in average, every day, one TIPRASA youth will die. That is there. And they are dying. So now, if you are concerned so much about the SAPKASAT, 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 then where is that motto? Today, if you talk about the development, that question comes, development for whom? If the development for the poor people is not being addressed, if the language of TIPRASA is not being addressed, if the culture is not being addressed of TIPRASA, then what kind of development are you talking? You are talking of broadening the highways, you are talking of broadening the rules and other things. But there are so many land acquisitions that they can play. But none of our indigenous people at TIPRASA are being given adequate competition. I have met with the official authority here in the way with the DN, you know, how they suppress our people? They said, we don't, we follow the law and others, we follow the legal procedure. But in terms of practicality, they have never followed this. So this is the concerns and this is how the TIPRASA is raising the issues. That's why we said we are not against any party or we are not against any community. But we are against the policy, we are against a system that is depriving the TIPRASA, that is appraising the TIPRASA. What is the harm? What is the harm to give the right of TIPRASA so that TIPRASA can live with dignity, with their identity? What is the harm? If the TIPRASA wants to live separately within the state in order to to develop ourselves in our own way, what is the problem? Why the state is not supporting? Why the central government is not supporting? So if you are not addressing the suffering, all of these issues, there are no questions of development. कि विखे तवी थैसी क्या रही सब्सक्राइब कर अविई है। में हो फिए और मृत है। मैं हो बजिए कि प्रीम ऑट मुटने की तानी कॉम्यिस्ट्ट्ट्रव में विए उपलारों की मांग तुगेदर आपि लेखिए हैं। अवे लोगे लिए ऑन्टी नायूवी खेंगे लियुके नायूऑ इटोजयिति लिए धरिशिक्ते लिए कि आपे लिए लेक्टाशब के बाद हम अन्याव इनाव ऑन्ट लिए लोगेपने लिए। ऑन्राूम यहां इन्माना है जरे लिए डिर्माइब दे का अव प्सका च and in a democratic atmosphere only you can demand whatever you demand is democratically and that may be realized also democratically as the state of Chhattisgarh was formed I told you and all these Telangar and all these were formed there was no such any violence or no such any kind of extremism just a democratic movement and these states ॐ थीक है बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी अपने तमाम पैनलिस्ट का शो का समय समाप्त हो चुका है बहुत बहुत धन्यवाद सभी का मुद्दा में आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद ।